राम के आदर्श, राम के मुल्य, राम की सिक्षाएं, सब जगह एक समान है पर ये देशवासियों, आज इस आइतिहाजिक समय में, देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारियों और समर्पन की वज़े से, आज हम ये शुब दिन देख रहे हैं राम के इस काम में, कितने ही लोगों ने, त्याग और तपस्या की पराकास्ठा करके दिखाई है उन अंगिनत राम भक्तों के, उन अंगिनत कारसेवकों के, और उन अंगिनत संत महत्माओं के, हम सब रने है साथियों, आज का ये अवसर, उत्सवता का ख्षण तो है, लेकिन इसके साथ ही, ये ख्षण भारतिय समाज की, परिपक्वता के बोध का भी ख्षण है हमारे लिए, ये अवसर, सिर्फ विजय का नहीं, बिनए का भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है, कि कई राष्ठ, अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजी हुई गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्किल परिस्थित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावगता के साथ खोला है वो ये बताती हैं कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बना तो आग लगी जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाए राम लला के इस मंदिर का निर्माँ भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सदभाव और समनवय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं कि निर्माँ किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है झाल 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 झाल